आलोचनाओं के प्रति सहनशील और अभी तक अपने कार्यकर्ताओं या प्रवक्ताओं के ज़रिए मुझे देख लेने की धमकी ना देने वाले या बहिष्कार ना करने वाले और ख़ासकर समय से आने वाले अखिलेश यादव का हम मंच पे स्वागत करते हैं। वैसे देख लेने की धमकी देते तो भी देख लेते, लेकिन ये कितनी राहत की बात है कि एक नेता हैं जो देख लेने की धमकी नहीं देते हैं। आपके समर्थक भी हैं, पर कोई बात नहीं, हम आपकी भावनाओं का सम्मान करते हैं, पर इस बात का भी सम्मान कीजिए कि यही लोकतंत्र है जहां सबको आकर बैठना पड़ता है। मैं न रहूं, आप न रहें, कोई रहना पड़ता है। ये वो लोकतंत्र नहीं है कि आप एक एंकर का बहिष्कार दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी करती है और दो साल तीन साल तक, तो ये लोकतंत्र नहीं है। पर खैर कोई बात नहीं, आप आए, जब आप बहिष्कार करेंगे तो आपका भी हम देखेंगे। अभी आपने नहीं किया है तो हम सवालों को देखेंगे। पूछा क्या जाए, अब अमित शाह जी ने कह दिया है कि 50 साल बीजेपी सत्ता में रहेगी, अखिलेश जी 45 साल के हैं, तो मैं सोच रहा था आज जल्दी बुला लिया, दो हज़ार उनहत्तर में बुलाना चाहिए था, पर अब आ गए हैं तो कुछ ऐसा सवाल हो जो दो हज़ार उनहत्तर तक वैलिड रहे। तो आप बताइए कि आ, उनके भीतर तो इतना आत्मविश्वास है कि वो दो पचास साल तक उनको कोई नहीं हरा पाएगा। मैं आपके भीतर का आत्मविश्वास समझना चाहता हूँ, कुछ है भी कि नहीं है?
हालांकि 50 साल उन्होंने ज़्यादा बता दिया। आ, मैं अगर ठीक साइकिल चलाता रहा, स्वस्थ रहा, तो शायद मैं 50 साल बाद रह सकता हूँ। जिन्होंने ये बात कही है 50 साल, वो इस धरती पे रहेंगे कि नहीं रहेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। और 50 साल तो लंबा समय है, इंतज़ार कर रही है जनता। और मैं समझता हूँ अगर तारीखें ठीक ठाक होंगी तो 50 हफ्ते में ही जनता फैसला ले लेगी। जनता दुखी है, नाराज़ है, और हम पॉलिटिकल पार्टी ज़रूर एक प्लेटफॉर्म देंगे उनको, लेकिन आखिरकार जनता नाराज़ है। मैं तो ये कह सकता हूँ कि गोरखपुर में लोग कहते हैं कि आपने एक एक्सपेरिमेंट किया। मैंने कहा एक्सपेरिमेंट नहीं किया हम लोगों ने, हमने केवल जनता का गुस्सा समझा और वो गुस्से ने हमारी मदद की, चाहे गुस्सा भी दिखाई देर न रहा हो। बैलेट होता तो आवाज़ आती, मशीन तो केवल आवाज़ करेगी।
मशीन पे भरोसा है अभी भी?
हालांकि भरोसा टूटा है और मैं पहला हूं जिसने ये कहा और मैं उस बात को इसलिए कहता हूं कि इलेक्शन कमीशन हमसे पूछता है कि आप बताइए मशीन खराब करके दिखाइए और ठीक करके दिखाइए।
हम्म।
मैंने हमेशा ये बात रखी, कहा कि हम एज ए पॉलिटिकल पार्टी केवल ये जानना चाहते हैं कि अगर मशीन खराब हो जाती है तो आप इसको ठीक क्या करते हैं।
पर अगर मशीन में, अगर आपको मशीन में विश्वास नहीं है तो मशीन में हेराफेरी बिना चुनाव आयोग की मिलीभगत के तो नहीं हो सकती है।
वो ठीक अगर आप कर सकते हैं तो खराब भी कर सकते हैं आप। और
क्या आपको लगता है कि चुनाव आयोग अब वो चुनाव आयोग नहीं है जिस पर एक राजनीतिक दल होने के नाते आपका पहले की तरह संपूर्ण विश्वास है?
नहीं, मैं तो आयोग से केवल इतनी ही गुजारिश कर सकता हूं कि अगर मशीन खराब होती है आखिरकार वो क्या ठीक करते हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज को बता दें आप, क्योंकि आप तो जानते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और कई ऐसी,
पर आपको भरोसा है कि चुनाव आयोग निष्पक्ष चुनाव कराएगा?
मैं समझता हूं अगर बैलेट से पड़े तो लोगों का गुस्सा भी निकल जाएगा और जो मशीन के प्रति अविश्वास पैदा हुआ है जनता में, क्योंकि अगर मशीन पर अविश्वास है तो लोकतंत्र में अविश्वास है।
पर आयोग के बारे में आप क्या समझते हैं?
मैं समझता हूं आयोग को फैसला लेना चाहिए जो पॉलिटिकल पार्टी चाहती है,
आपको लगता है कि उसकी भी विश्वसनीयता दांव पर है इस चुनाव में?
क्योंकि लोग जो वहां पहुंचते हैं बिना पॉलिटिकल अप्रोच के इलेक्शन कमीशन में लोग नहीं पहुंचते हैं। क्योंकि मैं भी मुख्यमंत्री रहा हूं, एक लिस्ट आती है अधिकारियों की कि आपको उत्तर प्रदेश में किसको भेजना है, कहां बनाना है, आखिरकार वो पॉलिटिकल प्रोसेस से तो गुजरता ही है कि कोई भी किसी पद पर पहुंचने के लिए हो, आने को, हालांकि कहने को तो ये कह सकते हैं कि कॉरपोरेशन है, आयोग है, ये निष्पक्ष होता है, लेकिन वो पॉलिटिकल व्यवस्था से तो गुजरता ही है।
हम्म हम्म आपकी लड़ाई बीजेपी से है या आरएसएस से भी है?
हालांकि दिखाई तो बीजेपी देती है, जो दिखाई नहीं देता है उससे ज़्यादा लड़ाई है।
उससे है लड़ाई। पर राहुल गांधी ने इधर हाल के दिनों में तीन चार मौक़ों पर आरएसएस का नाम लेकर कहा है और बहुत स्पष्टता के साथ कहा है कि किस तरह से मुस्लिम ब्रदरहुड से तुलना की है। आपको मैंने कभी उतनी प्रमुखता से नहीं देखा आरएसएस पर हमला करते हुए। अगर आपको इन नौजवानों को बताना है कि आरएसएस से क्यों सावधान रहना चाहिए, क्या कमियां हैं, आप बता पाएंगे खुल में खुलकर? और क्या आप अपनी चुनावी सभाओं में आरएसएस की भूमिका पर जोर देने वाले हैं?
यूपी का चुनाव बीजेपी ने जरूर लड़ा था, लेकिन ज़मीन पर झूठा प्रचार अगर किसी ने किया था तो आरएसएस ने किया था। समाजवादी लोग इसलिए हारे कि आरएसएस के लोगों ने जनता को गुमराह किया, यहां तक गुमराह किया आरएसएस के लोगों ने, फॉर्म भरवाया बेटियों से और कहा बेटियों से कि बीजेपी की सरकार बन जाएगी तो आपकी इतनी मदद होगी, इतना पैसा मिलेगा।
एक तो ये उनकी भूमिका की बात है। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि पॉलिटिकली, आइडियोलॉजिकली, विचारधारा के लिहाज से भी आने वाले समय में अगर आप सभी को या आपको अकेले अपनी राजनीति को की प्रासंगिकता बचाए रखनी है तो आरएसएस से लड़ना पड़ेगा। क्या आपको लगता है कि आरएसएस उस हद तक पहुंच गया है?
केवल हमारी पॉलिटिकल पार्टी नहीं, देश को बचाने के लिए आरएसएस से दूर रहना पड़ेगा और आरएसएस से देश को बचाना पड़ेगा।
आपको लगता है? पर उन्होंने अपने हिंदुस्तान की उनकी क्या कल्पना है, क्या तस्वीर है, उसको लेकर एक सम्मेलन करने वाले हैं, आप नहीं जाने वाले हैं।
मैं इस बात को मानता हूं, क्योंकि हम
पर फिर भी एक जनता के तौर पर लोग सोचेंगे कि आपकी क्या कल्पना है, आप लोगों की तो ऐसी गतिविधियां दिखती नहीं है, आरएसएस वाले ही क्यों दिखते हैं, आपके कार्यकर्ता आरएसएस से लड़ क्यों नहीं पाते, क्या वो वैचारिक रूप से कमजोर हैं?
आ, ये सच है कि एक विचारधारा की काट विचारधारा ही हो सकती है और उसमें समाजवादी लोग कामयाब होंगे, लेकिन जिस आरएसएस ने सत्तर साल तक भारत का झंडा न लगाया हो तो मैं भरोसा नहीं कर सकता। और मैं तो आरएसएस को, बीजेपी को इसलिए धन्यवाद दूंगा कि मैं काम करते करते कभी अपने आप को बैकवर्ड नहीं समझा। मैं काम करते करते ये मुझे लगने लगा था कि मैं भी शायद फॉरवर्ड हूं, लेकिन बैक बैकवर्ड बनाने के लिए आरएसएस का धन्यवाद और बीजेपी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि कम से कम उन्होंने देश में मुझे एहसास दिला दिया कि आप बैकवर्ड हैं।
पर उनकी पूरी पॉलिटिक्स
इसलिए मैं कह रहा हूं कि काट उनकी विचारधारा ही हो सकती है,
पर दिखता नहीं है। कांग्रेस हो या किसी और दल के पास हो, इन चार सालों में हमने देखा है कि विचारधारा के स्तर पर उनकी ना तो गोलबंदी दिखी, ना अपने कार्यकर्ताओं के बीच इस तरह की तैयारी दिखी। हमने नहीं सुना कि आप अपने काडर की मीटिंग ले रहे हैं या कोई भी जो उसको आने वाले समय में अगर आप आरएसएस को चुनौती मानते हैं,
देखिए, मैं ये कह सकता हूं कि सबसे अच्छा युवा संगठन समाजवादी पार्टी का है और इधर पिछले कई महीनों से लगातार नौजवान हमारे साइकिल चला रहे हैं, गांव-गांव तक बात पहुंचा रहे हैं, गांव के लोगों को जोड़ रहे हैं, नए लोगों को जोड़ रहे हैं। और अभी कैराना जब चुनाव हुआ था, पूरी आरएसएस, पूरी बीजेपी, पूरे मिनिस्टर्स, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री सब चुनाव में थे वहां पर, लेकिन उसके बावजूद भी
तो उसकी भूमिका से आपको क्या समस्या है? आरएसएस की भूमिका से
वो खाई पैदा करते हैं जातियों के बीच में, वो खाई पैदा करते हैं धर्मों के बीच में, यही झगड़ा। इसीलिए मैंने आपसे कहा,
वो कहते हैं कि हम एक भारत की बात करते हैं,
लेकिन अगर उस भारत को बनाने में अगर बीजेपी ये समझती है कि मैं बैकवर्ड होकर के, उन्होंने क्यों कहा, मैं तो उनसे जानना चाहता हूं कि उन्होंने ये क्यों कहा कि आप बैकवर्ड हैं, मैं उनसे जानना चाहता हूं।
तो उन्होंने तो खुद को भी कहा, प्रधानमंत्री ने मुजफ्फरपुर में खुद को भी तो कहा था।
लेकिन वो तो कागज से बने हैं, हम तो जन्म से हैं।
वो तो कागज पे बने हैं,
कागज से बने हैं।
वो तो कागज से बने। जो मैं समझ सकता हूं प्रधानमंत्री, वही तो मैं जानना चाहता हूं कि अगर प्रधानमंत्री जी ये कहते हैं कि वो बैकवर्ड हैं इसलिए पूरी की आरएसएस बीजेपी उनकी मदद करे, मैं उनसे कहता हूं कि उनसे ज़्यादा बैकवर्ड मैं हूं तो मेरी ज़्यादा मदद करें वो।
पर आप बार बार कहते हैं कि आपने काम किया और, और आपको काम पर वोट नहीं मिला क्योंकि प्रधानमंत्री और बीजेपी ने यूपी चुनाव में शमशान कब्रिस्तान कर दिया। अ, कहने का मतलब आपका यही है कि सांप्रदायिकता को बढ़ा दिया। पर मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आप पाँच साल हुकूमत में रहे, आप क्या कर रहे थे कि सांप्रदायिक शक्तियां इतनी मजबूत हो जाती हैं? क्या वो कमियां आप में नहीं रही होंगी कि जब सांप्रदायिक धर्म को लेकर गोलबंदी होती है तो आप निशाने पर आ जाते हैं, आपका कार्यकर्ता या आप लोग खुद को डिफेंड नहीं कर पाते हैं?
ये सरकार में जब समाजवादी पार्टी थी, जितना सख्ती से काम कर सकते थे किया, कई लोगों के इनके कार्रवाई हुई, जेल भेजा, वो अलग परिस्थितियां थीं। लेकिन जिस तरीके से रणनीति के तहत, और मैं क्योंकि मैं आपके चैनल पे बैठा हूं, मैं ये कह सकता हूं इसमें दोषी अगर कोई है तो वो मीडिया दोषी है, जिसने कभी ठीक बात पहुंचने नहीं दी।
आपको लगता है कि मीडिया की भूमिका बदल गई है?
आ, मैं शत प्रतिशत कह सकता हूं और मैं उसका उदाहरण दे के कह सकता हूं। एक दिन मैं बता सकता हूं आपको, मैं अपना व्यक्तिगत उदाहरण दे सकता हूं, कई ऐसे उदाहरण दे सकता हूं मैं। मुझे याद है जब यूपी में कोई घटना हो जाती थी तो सबसे पहले Akhilesh Yadav ji की तस्वीर दिखती थी और उसके बाद घटना पूरे दिन चलती थी। मैं जानना चाहता हूं कि आखिरकार मुख्यमंत्री बदल गए हैं, घटनाएं पहले से ज्यादा हो रही हैं, क्या उनकी तस्वीर TV पे दिखाई देती है घटना के साथ साथ? मैंने तो नहीं देखा।
ये तो चार साल से चल रहा था, तो आप बोले क्यों नहीं पब्लिक के बीच में जाके?
मैं बोला बहुत, मैंने बताया लोगों को, और इसीलिए
फिर भी मैं आपके जवाब से संतुष्ट नहीं हूं कि अगर सांप्रदायिक ध्रुवीकरण से आप हार जाते हैं, आप लड़ जाते हैं, तो मुझे बताइए ना कि जब आप लोग सत्ता में होते हैं या सत्ता में आने के लिए गठबंधन करते हैं, तब ये बात ज़रूरी क्यों नहीं होती है कि हमारे आने के बाद हम इसके दूसरे पक्ष को भी उतनी मजबूती से लोगों के बीच रखेंगे? क्यों आप फेल कर जाते हैं या कोई भी सेकुलर गठबंधन जो है वो फेल क्यों कर जाता है इनसे लड़ने में?
आ, क्योंकि राजनीति में पहली बार ऐसा देखने को मिला मुझे, आ, जिन परिस्थितियों से लड़ा मैं, लेकिन मैं आपको भरोसा दिला सकता हूं। इसीलिए मैंने कहा कि अगर गठबंधन में मुझे दो कदम भी पीछे जाना पड़ेगा तो मैं इन सांप्रदायिक ताकतों को आगे नहीं आने दूंगा।
आप इतने कमिटेड हैं,
मैं बिल्कुल यही जो मैंने आपसे कहा है, आखिरी वक्त तक यही शब्द मेरे रहेंगे। और मैं आपको बता दूं, समाजवादियों के बारे में, नेताजी के बारे में, हम लोगों के बारे में, कम से कम अगर गठबंधन कर लिया, दोस्ती कर ली, तो वो तोड़ने वालों में से नहीं है हम लोग।
पर वो तो पहले तोड़ चुके हैं, आपके फैमिली में ही गठबंधन नहीं है इस वक्त।
नहीं, फैमिली में तो इसलिए नहीं है कि उसके कारण दूसरे हैं।
आपको लगता है कि वो दूसरे कारण हैं या फिर कोई अदृश्य शक्तियां तोड़ रही हैं आपको?
क्योंकि राजनीति में है,
आप कुछ तो जानते होंगे, तो बताइए ना, किसी उद्योगपति का हाथ है या किसी नेता का हाथ है आपके परिवार में फूट डालने में?
बिल्कुल क्यों नहीं हो सकता। और उसका भी मैं कह सकता हूं कि एक बार मैंने एक अखबार में पढ़ा कि मुझे औरंगजेब लिख दिया गया है। जब मैंने उसकी छानबीन की तो पता लगा कि उसके पीछे एक बहुत बड़े कुछ लोग शामिल थे, लेकिन ये प्लेटफॉर्म ज़रूरी नहीं कि मैं उनका नाम लूं।
पर चुप रह जाने से भी तो नुकसान है ना, फिर तो दुनिया को पता नहीं चलेगा कि वो कौन लोग हैं जो अखबार में आपको औरंगजेब लिखवा देते हैं। आप बोलते क्यों नहीं?
और
वो हर बात बोलते हैं, आप हर बात शराफत में या शालीनता में क्यों पीछे रह जाते हैं?
क्योंकि आ, मैं केवल इशारे में बता सकता हूं, सब जान जाएंगे।
सब जान जाए।
अभी अभी जब काले धन और पैसे के ढूंढते ढूंढते प्रधानमंत्री जब लखनऊ पहुंचे तो उन्होंने काला धन और पैसा तो नहीं मिला काले धन वाला, लेकिन अमर सिंह अंकल उन्होंने ढूंढ लिए।
तो एक नाम आपने लिया,
मुझे तो ये लगता है कि उस अखबार में, क्योंकि क्योंकि उस अखबार में अगर औरंगजेब लिखा हो तो कौन लिखवा सकता है?
उनके पीछे कोई उद्योगपति था कि नहीं था? हम्म
ये अखबार के मालिक जानते होंगे या इतने बड़े ताकतवर लोग होंगे वही लिखवा सकते हैं। दिल्ली में मेरी कभी अच्छी खबर नहीं छपी होगी, लेकिन खराब खबर होगी तो दिल्ली में जरूर छपती है।
छपती रही होगी।
और दिल्ली में अंग्रेजी अखबार में अगर फ्रंट पे छपा हो ऐसा, तो उसमें तो कहीं ना कहीं अदृश्य ताकतें ही रही होंगी कि टाइम्स ऑफ India जैसे अखबार में।
पर मेरा एक सवाल है कि पर आप हार क्यों जाते हैं ऐसी ताकतों के सामने? क्या आप लोग सत्ता में आने के बाद या पार्टी अध्यक्ष बनने के बाद अपनी कार्यकर्ता और विचारधारा से इतनी दूर हो जाते होंगे?
लेकिन अब नहीं हारेंगे।
लोग आलोचना करते हैं कि भाई समाजवादी हैं, नाम के समाजवादी हैं, बाकी सबका जो रहन सहन है, जो पॉलिटिक्स है, वही कांग्रेस का भी है, वही बीजेपी का भी है, वही आपका भी है।
मैं ये, लेकिन अब मैं ये कह सकता हूं कि एक हार के बाद सीख लिया है, और मैं ये कह सकता हूं कि काम का अल्टरनेटिव कुछ नहीं हो सकता, काम हमारे साथ है, क्योंकि साढ़े चार साल में प्रधानमंत्री जी ने कोई काम बड़ा किया नहीं यूपी में।
सीख लिया आप।
अगर काम किया होता तो शायद हमारी शिलान्यास की हुई सड़क का शिलान्यास नहीं करते, उद्घाटन की हुई चीज़ का उद्घाटन नहीं करते। तो जो देश के प्रधानमंत्री शिलान्यास का शिलान्यास कर रहे हो, उद्घाटन का उद्घाटन कर रहे हो, तो काम तो उन्होंने नहीं किया जो समाजवादियों ने करके दिखाया। हाँ, जहाँ जो ज़मीन पर राजनीति होती है उसमें थोड़े हम पीछे थे, लेकिन इधर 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 समाजवादी लोगों ने वो बात सीख ली है और समाज को कैसे जोड़ा जाए, जो लोग दबे रहे, जिन लोगों की आवाज़ नहीं कोई बनता, जिनको कोई पूछने वाला नहीं, आज भी गरीब हैं, शायद उनकी आवाज़ बन करके समाजवादी पार्टी उनको हराएगी।
क्यों? वही मैं जानना चाहता हूं, क्यों पीछे थे आप? हम्म हम्म सीख लिए। क्या यही वजह है कि जो बागी नेता पैदा हुए नौजवान, जैसे जिग्नेश मेवानी हैं, कन्हैया हैं, उमर खालिद हैं और चंद्रशेखर आज़ाद रावण हैं, जिनको अभी हाल में छोड़ा गया है, ऐसे बागी नेता इनकी पॉलिटिक्स, जो इनकी बातें वही हैं जो एक समय में आपकी पार्टी जब नौजवान पार्टी थी तब कहा करती थी। मैं ये जानना चाहता हूँ कि इस तरह के नौजवान नेता आपकी पार्टी से क्यों नहीं उभरते, क्यों नहीं इनकी जगह है चंद्रशेखर रावण जैसे नेताओं की, आपकी या मायावती के यहाँ? ये सब लोग आउटसोर्स सेंटर की तरह क्यों उभर रहे हैं?
मैं ये कह सकता हूँ, जिस, जिनकी आवाज़ ये तमाम लोग उठा रहे हैं, उनकी आवाज़ समाजवादी पार्टी है और समाजवादी पार्टी आवाज़ बनेगी।
तो आप चंद्रशेखर रावण से मिलेंगे
आ, मैं ये नहीं कहता हूँ मैं किससे मिलूंगा, ये भी ये देखिए, सवाल ये नहीं है नेता बनने का।
या ये सोचेंगे मिल लेंगे तो वो नेता बन जाएगा? हम्म।
जब मैं ये कह सकता हूँ कि हमारी गठबंधन की बातचीत चल रही है और इस गठबंधन में जितने लोग आ सकते हैं हम लेंगे, लेकिन एक गठबंधन ऐसा तो हो जो बीजेपी का मुकाबला कर सके।
जनरल सवाल है, मैं पर्टिकुलर पूछ रहा हूं कि क्या भविष्य है इन नेताओं का, उमर खालिद का, कन्हैया का? ये नौजवान जब चार साल में सबने देखा कि बड़ी पार्टियां जो विपक्ष की हैं वो पीछे हाशिए पर हैं, चुप हैं, किस वजह से डरी हैं, इनकम टैक्स से डरी हैं या सीबीआई से डरी हैं, तो उसकी कोई सही वजह भी होगी। पर इन नेताओं को, जो नौजवान नेता हैं, जिग्नेश हो या चंद्रशेखर रावण हो, मैं Akhilesh Yadav से जानना चाहता हूं कि जो रावण की जो पूरी प्रक्रिया है वो क्या है, उस घटना पर आपकी क्या टिप्पणी है?
मैं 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 ये कहना चाहता हूं कि जो भी समाजवादी पार्टी में आना चाहेगा हम उसको लेने के लिए स्वीकार करते हैं, उसका स्वागत है। अच्छा, जितनी जिम्मेदारी हमारी है लोगों को बुलाने की, तो उससे ज़्यादा जिम्मेदारी उनकी भी तो है किसी विचारधारा में आने की।
आप स्वागत करेंगे। हम्म। पर आप लोग उस जब जब जेल एक साल तक नेशनल सिक्योरिटी एक्ट में वो बंद था या कोई भी बंद होता है, तो इसकी लड़ाई प्रगतिशील खेमा के लोग लड़ते हैं, जो आपकी पॉलिटिक्स के को भी सूट करता है। आ, किसानों की बात होगी तो योगेंद्र यादव कहीं अपनी रैली कर रहे हैं या किसी पांच लोगों को अर्बन नक्सल बताकर गिरफ्तार किया जाता है तो रोमिला थापर लिख रही हैं। मैं ये जानना चाहता हूं कि जब ऐसा संकट आता है तो फिर राहुल गांधी या Akhilesh Yadav मतलब ट्वीट करने और बयान देने से आगे जाकर अपने पार्टी के ढांचे को उसमें क्यों नहीं लगाते हैं उस लड़ने में इन लोगों के साथ में?
जिन मुद्दों पर लड़ाई लड़ी गई है, समाजवादी पार्टी उन मुद्दों पर लड़ी है और कई बार ऐसे मौके आए हैं जहां पर पार्टी ने उन, उनको प्लेटफॉर्म देने का, उनके मुद्दों को प्लेटफॉर्म दिया है, प्लेटफॉर्म दिया है उनको। और जहां तक सवाल उनके ज़मीन पर लड़ने का है, मैं ये कह सकता हूं कि समाजवादी पार्टी किसी के साथ अन्याय होगा उस पर लड़ेगी,
उसके साथ रहेगी।
रहेगी।
अब बात गठबंधन की होती है। अब एक फैशन सा बन ही गया है कि उनके यहाँ तो नेता है, आपके यहाँ नेता नहीं है। तो इस पे कोई आपको लगता है कि आप खुद को लखनऊ तक रखना चाहेंगे? ये गठबंधन की जो राजनीति है वो किसी नौजवान को जिम्मेदारी मिलेगी, राहुल गांधी को मिलेगी या किसी कोई और नेता हो सकता है?
ये, ये फैसला तो बाद में भी हो सकता है, जिम्मेदारी किसको मिलेगी।
पर लोग पूछेंगे, जब सारा सवाल यही होने लगेगा, दिन भर इसी पर डिबेट होगा, तो आप अपनी तरफ से क्या जवाब देंगे कि हमारा नेता कौन है?
हम नेता चुनाव के बाद बनाएंगे, हम नेता चुनाव के बाद बनाएँगे, इससे अच्छा और क्या। और पहले पूर्व में भी जब कभी इस तरह के गठबंधन हुए और जब कभी ऐसी परिस्थितियाँ बनी हैं तो लीडरशिप अपने आप आई है।
आप कन्विंस हैं इस बात से या आपकी मजबूरी है कि आप बताने की स्थिति में नहीं है?
नहीं, कोई मजबूरी नहीं है, लेकिन हम ये चाहते हैं पहले बीजेपी को रोका जाए और कम से कम उत्तर प्रदेश अगर रोकने में कामयाब हो जाएगा तो शायद देश में बीजेपी रुक जाएगी।
पर वो तो कह रहे हैं कि आपका यही वन पॉइंट एजेंडा है कि सिर्फ रोकना है।
हमारा कोई वन पॉइंट, हमारा वन पॉइंट प्रोग्राम यह है कि देश को बचाना है, क्योंकि जिस तरीके से किसान की हालत है, आपने तो कहा कि हम आमदनी दोगुनी कर देंगे, क्या आमदनी दोगुनी हो गई? नौजवान जिस तरीके से बेरोजगार है, नौकरी नहीं है उसके पास, कोई सपना नहीं दे सकता, और अगर नौकरी मिल भी गई क्यों नहीं दे सकते?
आप कहां से दे देंगे? जब आप आएंगे तो कहां से दे देंगे?
मैं तो कह रहा हूं क्यों नहीं दे सकते? जब दुनिया के दूसरे मुल्क आगे बढ़ गए हैं तो हमारा मुल्क क्यों नहीं बढ़ सकता? केवल आबादी की बात तो कहते हैं लोग, रिसोर्सेज की बात कहते हैं। और दुनिया में मैं कह सकता हूं ये बात, और मैं आपसे कहता हूं कि जो भी सरकारें इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करेंगी, बड़े काम जब होंगे तो नौकरियां भी मिलेंगी, रोजगार के अवसर भी पैदा होंगे। अगर आप लोगों को जातियों में, धर्म में झगड़ा कराते रहेंगे तो शायद ही वो नौकरी मांगे, रोजगार मांगे। लेकिन वो वक्त आ गया है जब नौजवान नौकरी और रोजगार और अपने भविष्य के बारे में सोचेगा। और मैं ये कह सकता हूं, ये जो है, मैं जो उदाहरण देता हूं कई बार और कई मौकों पर मैंने कहा कि जैसे अमेरिका का उदाहरण है कि उसने सड़क बनाई और सड़कों से अमेरिका बन गया, तो जो इतनी बड़ी समस्या है एक दिन में नहीं ठीक हो सकती।
पर ये नीतियां फेल की हैं। मैं यही जानना चाहता हूं कि आपने कहा कि आपने सीखा, आरएसएस ने किस तरह से प्रचार किया, आप प्रचार की लड़ाई में हारे, सांप्रदायिकता से आप नहीं लड़ सके, आपने सीखा, पर आपने इन आर्थिक नीतियों की कोई सीमा भी तो देखी होगी ना कि ये जिस रास्ते पर हम चल रहे हैं, जिसको हम विकास बता रहे हैं, ये दरअसल उतना अब अब उसमें उसमें पे करने की क्षमता नहीं रही है। पूरी दुनिया में अगर जो वैकल्पिक राजनीति उभर रही है वो मौजूदा आर्थिक नीतियों की आलोचना में अपने आप को ढाल रही है। क्या आप लोगों के भीतर, आप मुख्यमंत्री रहे हैं पाँच साल में, इन प्रोजेक्ट पे फैसला करते समय क्या आपको कभी नहीं लगा कि कि इस इसके खिलाफ एक तरह से एक दूसरी बात इस पे सोची जाए, इसके ऑल्टरनेटिव की बात सोची जाए कि एक प्रतिशत लोग ही अमीर हुआ चला जा रहा है, बाकी गरीब आपके राज्य में भी राज में भी गरीब था और मोदी जी के राज में भी गरीब था और पता नहीं आने वाले समय में भी वो गरीब ही रहेगा।
आ, समस्या को समस्या के दे, देखते ही रहें तो शायद उससे हल नहीं निकलेगा, हल तो निकालना पड़ेगा। और मैं कह सकता हूं कि जो उत्तर प्रदेश ने रास्ता तय किया था और जिस तरीके से काम होना शुरू हुआ हुआ था, यही रास्ता है विकास का, यही रास्ता है और यही मॉडल बन सकता है देश के और प्रदेशों को आगे ले जाने का। और मैं बात इसलिए कहता हूं कि देश का सबसे बेहतरीन एक्सप्रेसवे अगर कहीं बना है, पहले मायावती जी ने बनाया जो आगरा तक ले गए और आगरा से लेकर के लखनऊ तक समाजवादी सरकार में ने बना और 21 महीने में वो सड़क बन करके तैयार हो गई। और वही हम गाजीपुर तक ले जाना चाहते थे और उसके किनारे किसी बड़े आदमी उद्योगपति को नहीं दे रहे थे हम जगह, वहाँ हम मंडियाँ बना रहे थे, सौ सौ एकड़ की मंडियाँ बन रही थी। आज भी कन्नौज में मंडी आधी अधूरी पड़ी हुई है, बीजेपी ने रोक दी। आम की मंडी बना रहे हैं। मैं देखता हूँ प्रधानमंत्री जी का जब भाषण सुनता हूँ, वो कहते हैं कि देखो मलिहाबाद का आम दुनिया में जा सकता है, लेकिन समाजवादी सरकार ने जो मंडी बनाने का काम शुरू किया था उसका रोक दिया बीजेपी ने। आलू के बारे में बहुत चिंता है बीजेपी को, आलू के किसान की समस्या कैसे खत्म होगी, मंडी बना रहे थे कन्नौज में, वो रोक दिया। उन्होंने कहा इत्र बहुत अच्छा है, कन्नौज का इत्र दुनिया में जा सकता है। तो मैंने कहा कि इत्र को लेकर के और दुनिया की जो सबसे इत्र का शहर माना जाता है उस शहर से हमने टाइप कर करके इत्र को लेकर के परफ्यूमरी बनाई।
तो कोई और बात भी तो होगी ना कि अब लोगों को ये भी लगा कि आप कानून व्यवस्था से समझौता कर रहे हैं, अपराधियों का बोलबाला है जो चुनाव में आप पे आरोप लग रहे थे। और एक तीसरी बात है कि आप भी एक मुस्लिम तुष्टिकरण की तरफ जा रहे थे, आपके पास जो मुसलमान नेता हैं आ, आ, वो भी एक आ, अपने आ, मुसलमान समाजवादी होने से कहीं ज़्यादा मुसलमान होने के एक कॉन्स्टिट्यूंसी से ज़्यादा बोल रहे हैं। तो आपने भी तो ऐसा कोई नया मुस्लिम लीडरशिप नहीं दिया जो जो ज़्यादा आपकी पार्टी को भी लीड कर सके या उसका अपने प्रभाव क्षेत्र को बढ़ा सके।
समाजवादी पार्टी में हर वर्ग की लीडरशिप है और जहाँ तक मुस्लिम लीडरशिप की है तो मुस्लिम लीडरशिप भी बड़े पैमाने पे समाजवादी पार्टी में है। लेकिन जो बात मैं विकास मॉडल की बात कर रहा था, क्योंकि जो
मैं समझ रहा हूँ फ्ला, फ्लाईओवर रेलवे आप उसकी तारीफ कर रहे हैं, मैं इसकी सीमाएं भी समझता हूँ, संभावनाएं भी समझता हूँ, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि कहाँ दिखता है।
नहीं मंडी
अब आप देखिए कि आप राहुल गांधी चले जा रहे हैं, मंदिरों में जा रहे हैं, मानसरोवर में जा रहे हैं। आपने कहा है एक विष्णु नगर बनाएंगे कहीं इटावा में, इतने सारे विष्णु नगर पहले से हैं, विष्णु गार्डन है दिल्ली में, सब जगह है। तो ऐसा लगता है कि आपको भी अब समझ नहीं आ रहा है कि अगर राजनीति करनी है तो मुसलमानों से दूर रहो, उनके बारे में उनको दिखो नहीं, उनके मंदिर, उनके पूजा स्थलों में मत जाओ, उनके त्योहारों से दूरी बना के रखो। क्या आपके अंदर भी ये ये बात आ गई है ये?
बिल्कुल नहीं।
हुँ?
और मैंने उस समय भी कहा था, मुझसे कई लोगों ने पूछा,
तो न तो कोई टिकट दे रहा है आजकल। मैं कांग्रेस में भी ये सुनता हूँ कि मुसलमान को टिकट ना दें, हिंदू पोलराइज हो जाएगा।
मैं आपको बता दूं कि अभी जो बाई इलेक्शन हुए थे, जो बात आप कह रहे हैं वही बात मुझे बहुत सारे हमारे शुभचिंतक कह रहे थे कि आप मुस्लिम को मत लड़ाइए, लेकिन समाजवादी पार्टी ने इस लोकसभा में पहली मुस्लिम महिला को लोकसभा भेजने का काम समाजवादी पार्टी ने किया। और हालांकि चुनाव चिन्ह हमने आरएलडी का लिया, उनके साथ गठबंधन किया। और दूसरा जो नूरपुर विधानसभा था, बहुत से लोगों ने मुझसे कहा कि देखो हिंदू मुस्लिम हो जाएगा। मैंने कहा नहीं, वो बात चली गई जो बात कहते थे बीजेपी के लोग, क्योंकि बीजेपी की सच्चाई लोग जान गए हैं। बीजेपी इसीलिए परेशान है कि उनका खुलासा हो गया। जब वो आए थे तो सोशल मीडिया पे बहुत हावी थे, आज सेंटीमेंट देखिए सोशल मीडिया पे, आज सबसे ज्यादा बीजेपी के खिलाफ है। आज बीजेपी कितनी भी ताकत लगा ले।
फिर क्या हुआ? देखिए, आप लोगों की जो पार्टी थी वो रीजनल थी, राष्ट्रीय आप लोग थे, फिर भी लेकिन उत्तर प्रदेश में आप दोनों का आधार था, बीएसपी का, आपका। आपका बेस बीजेपी की तरफ गया, मायावती का बेस चला गया, उनके अच्छे अच्छे नेता टूटकर जो पुराने उनके नेता थे वो बीजेपी की तरफ चले गए। तो आप अपना घर नहीं संभाल पा रहे, अपना कौन, इसका मतलब यही हुआ कि आपने विचारधारा की ट्रेनिंग छोड़ दी, वोटर से कम्युनिकेशन छोड़ा और उनको जाने दिया, दरवाजे बंद रहे आपके, आप लोगों के, दोनों के।
मैंने शुरू में भी कहा, मैं फिर कहता हूँ, जो भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा है उस विचारधारा का मुकाबला समाजवादी विचारधारा या उस तरह के लोगों की विचारधारा जो दबे हैं, कुचले गरीब हैं, दलित हैं, उनकी आवाज़ ही बन सकती है। और जहाँ तक सवाल भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले का है, आपने अभी देखा है दो तीन चुनाव, आप सोचिए बाई इलेक्शन है और चुनाव आयोग रोकता नहीं है प्रधानमंत्री जी को रोड शो करने के लिए। वो रोड शो करने आते हैं जहाँ लोकसभा का चुनाव है, वहाँ तक चले जाते हैं नौ किलोमीटर के एक्सप्रेस वे पे रोड शो करने।
तो यही बात तो मैंने आपसे पूछा कि क्या आपको चुनाव आयोग में भरोसा है उसकी निष्पक्षता में?
और
तो अब आप दूसरे उस सवाल के बाद कह रहे हैं,
लेकिन मैंने आपसे मैंने आपसे मैंने आपसे कहा कि चुनाव आयोग के जो भी अधिकारी होते हैं वो जाते हैं पॉलिटिकल रास्ते से जाते हैं। क्या बिना प्रधानमंत्री या बिना मुख्यमंत्री के आयोग में वो सदस्य बन जाएँगे या उनको बना दिया जाएगा? क्या व्यवस्था है सरकार लोकतंत्र में? अगर कोई
आपको लगता है वो चेंज करने की जरूरत है? जो इस वक्त चुनाव आयोग आयुक्त की नियुक्ति की भी एक मुकम्मल व्यवस्था है, उसमें विपक्ष के लोग भी होते हैं, सबको ही होता है, उसकी एक स्क्रीनिंग होती है।
इंस्टीट्यूशन मैं ये कहता हूँ इंस्टीट्यूशन में जो लोग बैठे हैं वो निष्पक्ष हों। मान लीजिए वो निष्पक्ष होंगे तो वो इंस्टीट्यूशन निष्पक्ष दिखेगी। अब जैसे मान लीजिए बीजेपी के लोग कहते हैं कि गंगा साफ करेंगे, गंगा मैया, लेकिन उनकी नियत ही साफ नहीं है गंगा के प्रति। अच्छा, नियत साफ नहीं है तो गंगा कैसे साफ हो जाएगी? तो जो इंसान इंस्टीट्यूशन में बैठे, जैसे मान लीजिए हम ही बैठे थे उत्तर प्रदेश में, समाजवादी लोग बैठे थे तो सड़कें बन रही थी, पुल बन रहे थे, मेडिकल कॉलेज बन रहे थे।
वो तो इनके यहाँ भी कुछ काम हो रहा होगा, ऐसी बात नहीं है।
अब अब जो मुख्यमंत्री बैठ गए वो कहते हैं कि गन्ना गन्ना ज़्यादा पैदा करोगे तो डायबिटीज़ हो जाएगी, अगर बंदर भगाने हैं तो आप हनुमान चालीसा पढ़िए। तो वो इंस्टीट्यूशन थोड़ी खराब हो गई।
तो आपके इसके काट में आपकी पॉलिटिक्स क्या है? आप भी हनुमान चालीसा पढ़वाएँगे, क्या करेंगे आप?
वो नहीं, मैंने तो उनसे ये कहा कि समाजवादी सरकार ने उस समय टेंडर किया था बंदर पकड़ने का, वो टेंडर कैंसिल कर दीजिए, उस पैसे से हनुमान चालीसा किताबें खरीद लो, सबको बंटवा दो, सब बंदर भाग जाएँगे। तो वो तो नियत तो कौन बैठा है वहाँ पर। अब मान लीजिए मुख्यमंत्री ये कहते हैं कि ये जो छात्र शिक्षा मित्र लोग हैं इन्होंने कोई पाप किया होगा, इस वजह से ये बाल कटवा रहे हैं या सर मुड़वा रहे हैं। हमने कहा कि जो फैशन में हर तीसरे दिन सर मुड़वाते हैं उन्होंने कितने पाप किए होंगे। <laughs> तो अगर वहाँ आदमी अच्छा बैठ जाए, नियत का बैठ जाए कोई, तो मैं समझता हूँ वो व्यवस्था ठीक चल सकती।
आपको लगता है कि इतने अनुभव के बाद मायावती को में प्रधानमंत्री बनने की क्षमता है?
देखिए, मैं आपको ये कह सकता हूँ कि प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से आए,
वहीं से आएगा। तो तीन ही नाम है, एक अखिलेश हैं यहाँ बैठे हैं, एक राहुल गांधी हैं और एक मायावती हैं, आप बता दें।
नहीं, मेरा सपना वो उतना बड़ा नहीं है, मैं तो ये कह सकता हूँ।
नहीं है तो चलिए अब दो नाम हैं, अब तो आसान हो गया।
नहीं, लेकिन एक उत्तर प्रदेश के बारे में ये भी है कि जो प्रधानमंत्री बनना चाहता है वो उत्तर प्रदेश जरूर आता है।
हम्म। <laughs> तो एक तो पहले से बनारस पहुँचे हुए हैं, वो तो पहुँचे हुए हैं।
अगर उन्हें प्रधानमंत्री फिर बनना है तो उन्हें वो बनारस ही रहना पड़ेगा। अगर गुजरात से बन रहे होते या किसी और प्रदेश से लड़ कर के बन रहे होते तो शायद वहां से लड़ते। उनको भी पता था कि गंगा मैया यहाँ हैं, उन्हें भी ये पता था।
अब बनारस में किसको खड़ा करेंगे आप लोग उनके सामने?
ये स्ट्रेटजी के तहत अभी नहीं बताएंगे,
नहीं बताएंगे तो कुछ गेस करूं मैं?
लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि कोई भी लड़ेगा उस क्योटो से वो जीत जाएगा,
हाँ, क्योटो। <laughs> अब कोई भी लड़ेगा उस क्योटो से जीत जाएगा। तो मतलब इसकी आपकी एक मुकम्मल रणनीति है।
जीत जाएगा। क्यों? इसलिए जीत।
पर देखिए, मैं एक ऑब्जेक्टिवली भी देखिए तो नरेंद्र मोदी और अमित शाह दोनों अपना चुनाव कभी नहीं हारे हैं। जरूर हारे हैं, जैसे बिहार का चुनाव हारे, दिल्ली हार गए और कर्नाटक में सरकार नहीं बना पाए, गोवा में बना ली, लेकिन जो अपना चुनाव होता है वो अभी तक नहीं हारे, जो ट्रैक रिकॉर्ड है।
जब मैंने पहली बार डिम्पल को चुनाव लड़ाया था तो मुझे भी लगता था कि डिम्पल नहीं हार सकती हैं, लेकिन डिम्पल हारी थी।
हम्म।
और अभी जब गोरखपुर का इलेक्शन था, मुख्यमंत्री जी सोचते थे और बीजेपी के लोग सोचते थे ये सीट नहीं हार सकते, लेकिन वो भी हार गए। और भी मैं उदाहरण दे सकता हूँ, देश के बड़े-बड़े लोग चुनाव हारे हैं जनता के सामने। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जनता बहुत नाराज़ है, वो वक्त आने पर बताएंगे। मैं तो कहता हूँ बीजेपी के लोगों से कि बीजेपी के लोग तो प्रचार कर रहे हैं चुनाव का, हमें केवल तारीख हमें भी बता दें तो हम भी प्रचार में शुरू हो जाएं। क्योंकि जितना दुख बीजेपी ने दिया है, और बीजेपी एक्सपेरिमेंट करती है कि लोग दुखी कैसे हों, नोटबंदी की उन्होंने, लोग परेशान कैसे हों, ये एक्सपेरिमेंट करते हैं, उनकी कोई प्रयोगशाला होगी कहीं ना कहीं।
तो आप उस प्रयोगशाला में, आप उस प्रयोगशाला में क्यों नहीं चले जाते?
यकीन मानिए इस बात का। देखिए मैं, मैं, मैं इसलिए बोल रहा नहीं, लेकिन आप लोकतंत्र,
आप भी सीख लीजिए, वो जीत तो रहे हैं ना, उनकी जीत का रिकॉर्ड देखिए, कई राज्य जीतते चले आए।
लोक देखिए जहां एक विधायक है वो भी कह रहे हैं हम प्रदेश जीते हैं, ये क्या बात हुई?
क्या कारण रहा होगा बीजेपी के इतना मजबूत हो जाने का? कोई राष्ट्रीय ठीक है कि उनके अंदर की क्षमताएं हैं, मैं आपके विपक्ष की कमजोरियां जानना चाहता हूं। आप एक नेता के तौर पे अपने सहयोगी दलों की कमजोरियों या उनके आलस्य का अध्ययन तो करते ही होंगे, बेचैनी तो होती होगी। आखिर कांग्रेस ने क्या किया? उसकी एक जिम्मेदारी थी कि अगर वो गांधी के वैल्यू को, सरदार पटेल के वैल्यू को अगर आगे ले जाने की उसकी जिम्मेदारी थी, तो क्या किया कांग्रेस ने ऐसा कि लोगों ने उस वैल्यू को, उस मान्यता को छोड़ दिया और आपके हिसाब से किसी दूसरी मान्यता को गले लगा लिया?
अ, मैं कोई टिप्पणी नहीं कर सकता किसी पार्टी।
करना चाहिए। अगर आप नहीं करेंगे तो फिर उनको संदेश नहीं जाएगा कि दूसरे क्या सोच रहे हैं।
मैं ये, मैं तो केवल इतना ही कह सकता हूँ, कांग्रेस को बड़ा दिल करके सभी दलों से बातचीत करनी चाहिए और देश के लिए रास्ता निकालना चाहिए, क्योंकि हम राष्ट्रीय पार्टी नहीं हैं, वो राष्ट्रीय पार्टी हैं।
और वो क्या, वो अपना उस तरह से, देखिए प्रधानमंत्री ने कहा कि विपक्ष अपना काम नहीं कर रहा है। कांग्रेस के बारे में कहा कि वो सरकार में भी फेल थी और विपक्ष में भी फेल थी।
आ, मैं समझता हूँ कांग्रेस के बारे में मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन कांग्रेस की जिम्मेदारी बड़ी है। अगर बीजेपी ये कह सकती है उनका सीना बड़ा है, तो कांग्रेस कम से कम दिल तो बड़ा करे।
दिल और दिमाग के अलावा इरादे की बात मैं कर रहा हूं, क्या आपको लगता है कि कांग्रेस और कांग्रेस के नेताओं में उतनी इच्छा शक्ति बची है? ऑनेस्टली मैं जानना चाहता हूं।
मैं ये कह सकता हूं कि अगर हम ठीक सवाल जनता के बीच में उठाएंगे इस बार, क्योंकि जनता इस बार जागरूक है, इनके धर्म के मामले में नहीं फंसने वाली है।
हम्म,
ये जो कम्युनल एज पे चुनाव को ले जाते हैं उसमें नहीं फंसेगी जनता। ये एक बार हो गया सो हो गया।
आपको लगता है?
आ, मेरा पूरा मानना है कि एक
तो जब आप इतने सारी चीजों में स्पष्ट हैं तो फिर नेता का नाम क्यों नहीं बता देते हैं?
आ, मैं इसलिए नहीं बता रहा हूं,
आप दो नेताओं पर आ गए हैं, तो मायावती जी पे आपने कह ही दिया, अब राहुल गांधी पे आपको क्या लगता है
नहीं अगर कोई और चुनाव लड़ने आ गया तब क्या करेंगे आप?
कोई और हो सकता है?
नहीं, कोई और यूपी में चुनाव लड़ने आ गया तब क्या होगा?
वो कौन हो सकता है?
कोई भी हो सकता है। हमें भी नहीं पता था कि बीजेपी के इतने बड़े नेता यूपी से चुनाव लड़ेंगे, तो हो सकता है यूपी में कोई प्रधानमंत्री बनना चाहे तो यूपी से चुनाव लड़े।
ये गेस आप लास्ट लास्ट तक रखेंगे क्योंकि चुनाव का साल है, हर कार्यक्रम में आपसे यही सवाल पूछा जाएगा।
और मैं ये कह रहा हूं कि जितने ये लीडर्स हैं, चाहे वो वेस्ट बंगाल में ममता जी हों, वो भी लीडर वेस्ट बंगाल की हैं, वो भी मुकाबला करेंगे बीजेपी का।
तो मैं ये समझ रहा हूं कि आप राहुल गांधी को छोड़ के बाकी और संभावनाओं पे बात कर रहे हैं।
हम हैं यूपी में, और भी हमारे साथ लोग हैं,
ये नहीं कह रहे हैं आप कि राहुल गांधी नहीं बनेंगे या बनेंगे, लेकिन और आप गिना रहे हैं कि आप वहां देखिए, वहां देखिए, यहां देखिए।
मायावती जी यूपी में हैं, और लोग हैं। तो इन बीजेपी का अगर कोई मुकाबला कर सकता है तो ये रीजनल फोर्सेस मुकाबला कर सकते हैं।
तो आपने अब वो बात कही ना, ये रीजनल फोर्स है।
वो बाद में
कांग्रेस की क्या भूमिका होगी उत्तर प्रदेश के चुनाव में? आपने कहा दिल बड़ा रखना चाहिए, बातचीत हो रही है, फोन वोन नहीं, फोन आते हैं कि नहीं आते हैं?
तो आप मुझसे तो मत कहिएगा कि मैं दिल बड़ा रखूं।
आप लोगों से दोस्ती तो थी, है भी, हाँ, तो फोन आते हैं,
नहीं, दोस्ती है मेरी और दोस्ती रहेगी, वो बात नहीं बताऊंगा
वो बात नहीं बताएंगे, वो बात हम समझ गए, जो हम समझ गए वो ठीक है कि नहीं?
ना। ठीक है, आप समझ गए हैं।
ठीक है, फोन नहीं आ रहे बताइए तो कैसे मिलके लड़ेंगे?
नहीं नहीं, ये बात नहीं, ये नहीं, ये नहीं कहा मैंने। देखिए, ये बात मैं नहीं बताऊंगा।
पर और बेहतर कोऑर्डिनेशन की जरूरत है आप कह रहे हैं,
मैं ये समझता हूं कि कांग्रेस की जिम्मेदारी है सभी दलों को लेने के लिए, साथ लेकर के,
और इसमें देरी हो रही है,
उनकी जिम्मेदारी है। बाकी रीजनल फोर्सेज जैसे हम हैं, मायावती जी हैं और दल हैं, हम तो अपनी तैयारी कर ही रहे हैं।
आपकी तैयारी पूरी है, पर आप और मायावती इन रणनीतियों को लेकर क्या तो आप नहीं बताएंगे, आ, फिर भी मैं जानना चाहता हूं कि आपका संपर्क कितना रेगुलर है आप दोनों का,
मैं इन बातों पे नहीं बात करूंगा। मैं ये कहूंगा, मैं ये कहूंगा, हाँ मेरा संपर्क है, लेकिन मैं ये कहूंगा कि देश मुद्दे समझे और जनता समझेगी और मुकाबला होगा इस बार, और बीजेपी इस बार देश की राजनीति से बाहर होगी।
है या नहीं है? हाँ, पर ये इरादा,
और जो आप में मैंने छुआ नहीं उन बात को कि सीबीआई से डराएंगे, ईडी से डराएंगे। अरे हमने तो ये कहा कि हम तो पहले से ही सीबीआई क्लब में हैं, हम तो रह चुके हैं, कांग्रेस ने हमें सीबीआई क्लब में डाला था, तब से हम पे अनुभव है।
हाँ,
अगर ये भी डाल देंगे तो हम भाई ठीक है आप सीबीआई में, लेकिन इससे चुनाव का फर्क नहीं पड़ेगा। वोट जनता देगी, सीबीआई वोट नहीं देगी। हमारे हर काम की जांच हो गई।
आपके नेता जेल में जाएंगे, आपके कई नेता, कांग्रेस के भी कई नेता बोलने से डरते हैं कि जेल भिजवा देंगे, इनकम टैक्स का छापा पड़ जाएगा, तो कोई बोलेगा ही नहीं आपके तरफ से, तो आप चुनाव कैसे लड़ेंगे?
नहीं, हमारी तो जांच हुई, हमारे हमारे एक्सप्रेस वे की जांच हुई, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार जांच हुई। एक मंत्री कुदाल लेके चलते थे, मैंने कहा कुदाल मंत्री को क्या है, कुदाल लेकर चलते थे, देखते थे कि क्या हुआ है कि नहीं हुआ। जांच में क्या निकला? कुछ भी नहीं। सब जांचें हो गई, हर चीज को सीबीआई, हर चीज को ईडी। मैं कहता हूं, इन्होंने बीजेपी के लोगों ने कहा कि हम गंगा साफ करके दिखाएंगे, लेकिन नियत तो नहीं है साफ करने की। मैं ये कहता हूं कि बिना यमुना को साफ किए, बिना काली नदी को साफ किए कैसे आप गंगा साफ कर लेंगे? और जो सबसे बेहतरीन उदाहरण दिया समाजवादी लोगों ने, गोमती को साफ करके दिखाया। केवल 900 मीटर अगर जुड़ गई होती गोमती तो शायद पहला देश का उदाहरण होता, इतने बड़े पैमाने पर शहर के अंदर बिल्कुल साफ सुथरी गोमती बह रही होती।
कुछ सवाल ले लेते हैं। हाँ, जो सवा, हाँ पूछो पूछो
अखिलेश जी, अ, मेरा नाम शशांक सिंह है। सबसे पहले अ, नमस्कार आपको। मेरा सवाल एक आम नागरिक का सवाल है, एक उत्तर प्रदेश का जो आम नागरिक है, जब वो आपको देखता है, जब आप आए राजनीति में, तो एक बहुत विश्वास आया आप पर, आ, एक युवा नेता आ रहा है और आपको जनता ने समर्थन भी दिया। उसके बाद आज जब हम देखते हैं, जब वोटिंग हुई, जब विधानसभा के चुनाव हुए, वहां पर जनता का भरोसा आप नहीं जीत सके। एक बातें और जो खबरें आई वो ये भी आई कि पीआर एजेंसी थी, वो जो लड़ाई हुई फैमिली में, वो एक पीआर का एक, एक एक्ट था। लेकिन आप क्या मानते हैं, अभी तक भी जो जवाब आपके सुन रहे हैं, आप कह रहे हैं कि सीबीआई, ईडी, इन सब के बदौलत वोट नहीं जीत पाएगी बीजेपी, लेकिन ये बीजेपी की खामियां होंगी। आपने ऐसा क्या कर दिया कि विधानसभा से लोकसभा चुनाव में अब वो बड़ा अंतर आ जाएगा कि लोग समाजवादी पार्टी को वोट देंगे, अखिलेश यादव को वोट देंगे? जबकि एक बात मैं और जरूर जोड़ना चाहूंगा, वो ये कि जब भी देश के बड़े नेताओं की अब बात होती है तो अखिलेश यादव का नाम भी उसमें जुड़ता है।
संक्षेप में। हाँ,
बहुत कुछ पूछा आपने और मुश्किल हम लोगों के साथ यही है कि राजनीति करने वालों में, क्योंकि हम भी राजनीति कर रहे हैं, हमारी दुख और परेशानी भी ये कहते हैं कि हमने एक नाटक किया है। हमारा सब कुछ बर्बाद हो जाए, ख़त्म हो जाए, तब भी बीजेपी के लोग कहेंगे देखो कितना अच्छा नाटक था। या वो ताकतें जो देख नहीं सकती हैं मुझे। इसीलिए मैंने कहा, मैं बीजेपी का, आरएसएस का धन्यवाद इसलिए दूँगा कि मैं कभी अपने आप को बैकवर्ड नहीं समझता था। मैं काम करते करते ये समझ गया कि शायद मैं भी फॉरवर्ड हूँ, आप जैसा हूँ मैं भी। मैंने एक्सप्रेसवे बनाया, मैं कहता हूँ एक सरकार मुझे बता दो जिसने इतना बेहतरीन एक्सप्रेसवे बनाया हो। 18 लाख लैपटॉप बांट के दिखा दिए, 18 लाख।
निधि निधि सवाल करना चाहती
मैं उस बात को ख़त्म कर दूँ जो बात आप कंट्रोवर्सी कह रहे हैं कि एक मेल निकला था, मैंने उस व्यक्ति से कल कहा ये मेरी गलती है कि मैंने तुम्हें एफआईआर करके जेल नहीं भेजा,
अब आप जेल भेजेंगे, अब आप, आप भी वही करेंगे जो दूसरे करते हैं, आप जेल भेजेंगे।
और मेरी गलती है मैंने एक बड़े बड़े जर्नलिस्ट को, मैं ये कहता हूँ, मैं, मैं कहता हूँ कि एक बड़े जर्नलिस्ट को मैंने दिल्ली से बुलाया था लखनऊ। मैंने कहा कि बताओ तुमने इतने पैसे में मुझे औरंगजेब लिख दिया, इससे दुगना मैं पैसा देने को तैयार हूँ, तुम किसी मुझे बता देते कि पैसा तुम्हें चाहिए।
निधि,
तो मैंने उसको भी छोड़ दिया। यही तो गलती है, मुझे भी औरंगजेब जैसी तलवार निकालनी थी और उस व्यक्ति को उसी समय खत्म कर देना चाहिए था।
पर आप तो हिंसा की बात कर रहे हैं, पर आप तो हिंसा की बात कर रहे हैं, आप ये बात कैसे कर सकते हैं?
और अगर कभी अकेले में अक... नहीं, गुस्से में इसलिए बात कर रहा हूं कि अरे औरंगजेब कह दिया मुझे। और उस व्यक्ति से मैंने कहा, अपने सामने कहा, मैंने मैंने उससे कहा कि भाई ये बताओ तुमने इतने पैसे के लिए कर दिया, और कभी अकेले में पूछ लेना, नाम बता दूँगा मैं, और रवीश जी को नाम बता के जाऊंगा मैं। और ये बहुत बड़ा आदमी है, दिल्ली का है।
पर आप खत्म करने की बात किसी को ना करें। निधि, निधि पूछना चाहती।
अखिलेश जी, अभी आपने कहा कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी जहां तक गठबंधन का सवाल है वो कांग्रेस की जिम्मेदारी है। अब आपने गठबंधन किया था राहुल गांधी के साथ उत्तर प्रदेश में, it was not that successful, लेकिन आप ऑनेस्टली बता सकते हैं कि वो एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा राहुल के साथ, उनकी वीकनेसेस क्या थी जब आपके साथ उन्होंने कैंपेन किया उस टाइम, और वो किस तरह से बदले हैं, आज उनमें क्या बदलाव आया है कि हम, अ, बात करते हैं कि he could be a potential prime ministerial face. Weaknesses क्या थी ऑनेस्टली उस कैंपेन में, उन, उनकी वीकनेसेस जो आज बदली हैं?
देखिए, एज ए पॉलिटिकल पार्टी जो ताकत बीजेपी के पास है शायद मेरे पास नहीं है। वो किसी भी मूवमेंट, किसी भी मुद्दे से डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं, लोगों को डाइवर्ट कर सकते हैं, किसी भी समय डिवाइड कर सकते हैं। ये पावर हम पे नहीं है। और उसका उदाहरण मैं देता हूं आपको। जहां तक कांग्रेस के साथ संबंध का था, वो गठबंधन उन उस समय सबसे बेहतरीन गठबंधन था, लेकिन वो ताकत हमारे पास नहीं थी।
उस गठबंधन को भी आरएसएस ने, बीजेपी ने और मीडिया ने मिलकर के कहा कि ये मुसलमानों के वोट लेने के लिए ये गठबंधन हुआ है। और मैं पूरे चुनाव में कहता रहा कि ये गठबंधन दो नौजवानों का है, नई पीढ़ी के लोगों का है, लेकिन वो बात हमारी पहुँची नहीं और हम उसमें असफल हुए। लेकिन वोट में और जनता में हमारी पार्टी का गठबंधन का संदेश था और उसी का परिणाम ये था कि प्रधानमंत्री जी को तीन दिन बनारस रुकना पड़ गया अपने चुनाव में अपनी विधानसभाओं को बचाने के लिए। तो वो पावर हमारे पास नहीं है कि हम कैसे ध्यान हटा दें, अभी भी नहीं है।
सुनेत्रा पूछना चाहती हैं, अभी भी अब है, अब पावर है, तो कैसे लड़ेंगे 19 में?
और वो इसलिए मैं बताता हूँ, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि एक दिन मैं और डिम्पल एक्सप्रेसवे पर जो एक्सरसाइज हो रही थी एयरक्राफ्ट की, दूसरी बार, दूसरी बार जब हमारी सरकार नहीं थी, मैं सुबह सुबह TV देख रहा था और उसमें एक्सरसाइज चल रही थी, तो मैंने बड़ी खुशी से डिम्पल से कहा कि देखो अभी नाम आएगा हमारा भी कि हमने बनवाया है। और मैं सब चैनल बदलता रहा, सब देश के बड़े-बड़े चैनल बदलता रहा, एक चैनल ने ये नहीं कहा कि Akhilesh Yadav ने एक एक्सप्रेस बनाया है जिसमें फाइटर प्लेन उतर जाते हैं। तो ये ताकत हम पे नहीं है। वो जिस दिन हम पे ये ताकत आ जाएगी, हम जानते हैं कि कैसे चीजें बदली जा सकती हैं।
सुनेत्रा
अगर 21 महीने में एक्सप्रेस वे बना सकते हैं,
नहीं, आप अखिलेश, आपके कुछ जवाब से डर भी लग रहा है। अभी आप तलवार से उसको मारने की बात कर रहे थे, अभी आप वो औरंगजेब का पार्ट बताया, तो औरंगजेब ऐसा करता है, हाँ, जो नहीं किया आपने।
नहीं नहीं, वो तो औरंगजेब का पार्ट बताया कि भाई अगर मुझे औरंगजेब कह रहे हो तो भाई औरंगजेब वाला काम करना चाहिए था मुझे, मैंने नहीं किया।
अच्छा, ये मैं नहीं समझा। और दूसरा, आप कह रहे हैं कि जिस दिन आपके पास वो ताकत आ जाएगी आप फिर से वही वही सब करेंगे, मीडिया को मतलब खरीदने वाली बात।
नहीं, मैं ये कहता हूं कि मीडिया, मीडिया, मीडिया भी एक लोकतंत्र का हिस्सा है, वो भी निष्पक्ष हो जाए। अब क्योंकि, क्योंकि सोशल नहीं, आपसे, आपसे मुझे तो, मैं समझता हूं आप तो कम से कम आवाज बुलंद करते रहते हो, कम से कम वो हिम्मत आप में तो है।
हमसे कोशिश मत कीजिएगा।
लेकिन मैं ये चाहता हूं ये हिम्मत सब में आए। मेरे जैसा आदमी जब सरकार में नहीं हो, मैं ढूंढ रहा हूं TV पर, शायद मेरा नाम आ जाए।
क्या करेंगे अगर आपको लगता है कि इस चुनाव में टेलीविजन की एक भूमिका होगी विपक्ष के नज़र से, आपको लगता है कि आप लोगों को स्पेस मिलेगा उतना?
नहीं, मैं नहीं, बीजेपी, इसीलिए मैंने एक बार कहा कि बीजेपी का सेंटीमेंट निगेटिव है आज हर जगह पर, तो सोशल मीडिया पे हो सकता है ये काम करें कि नेटवर्क को स्लो कर दें। हम एक दूसरे से अगर कम्युनिकेट करना चाहेंगे तो कहीं बीजेपी की ताकत है कि वो अगर मीडिया, नेटवर्क को स्लो कर देंगे तो हमारा कोई मैसेज ही ना जा पाए, हमारा व्हाट्सएप ही ना जा पाए, थ्री जी दिखाए लेकिन उसमें डेटा ना जा पाए। तो ये जो ताकत है तो ये जो ताकत है वो हम पे नहीं है।
करेंगे क्या? सुनेत्रा सवाल पूछना है।
अखिलेश जी, आप बहुत लोग शायद सवाल पूछना चाहते हैं, बट मेरे दो बहुत ही शॉर्ट क्वेश्चन है। एक, ये निधि का ही फॉलो अप है कि दो स्लोगन्स काफ़ी हिट हुए, लेकिन ज़्यादा हिट कौन सा होगा? फर्स्ट, यूपी को ये साथ पसंद है और अभी बुआ भतीजा चल रहा है, तो इन दोनों में से कौन सा ज़्यादा हिट होगा? uh, और आप पहले बता दीजिए, फिर मैं दूसरा पूछ लेती हूँ।
मैं समझता हूँ यूपी की राजनीति और देश की राजनीति में एक दूसरे का साथ पसंद है जनता को इस समय।
Thank you. और ये पूछा था, आप सांप्रदायिकता की बात कर रहे थे, तो राहुल गांधी जो कांग्रेस महागठबंधन में हैं वो आजकल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हिंदुत्व की बात कर रहे हैं, शिव भक्त होने की बात कर रहे हैं। इसका कोई प्रभाव आपको लगता है उत्तर प्रदेश में पड़ेगा? इसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा? क्योंकि वो काफ़ी हिंदुत्व, बस वो मंदिर ही जा रहे हैं।
मैंने उस समय भी कहा था, किसी ने मुझसे पूछा था, मैं आज भी कहता हूँ वो बात कि चुनाव से पहले हमें जहाँ ले जाना है हम जाने को तैयार हैं। जिस जगह, जिस धार्मिक स्थल पे मुझे ले जाने को तैयार हो, मैं जाने को तैयार हूँ, लेकिन चुनाव में मैं मुद्दे से नहीं हटना चाहता हूँ। चुनाव कम से कम मुद्दे पर हो।
तो आप पहुंचाएँगे कैसे? चैनल आपके पास नहीं है। राघव पूछना चाहते हैं आप। हाँ, राघव अवस्थी पूछना चाहते हैं।
Akhilesh जी, आपसे एक प्रश्न पूछना था। 2012 में उत्तर प्रदेश की जनता ने आपको 224 सीटें दी और बहुत बड़ी बहुत बड़ी जीत थी ये, और बहुत मुझे लगता है पहली बार शायद था कि समाजवादी पार्टी के अपने स्टीम पर मेजोरिटी आई हो। तो ऐसा क्यों है कि आज जो है जब भारतीय जनता पार्टी सरकार के खिलाफ आपके कहने से इतना डिसकंटेंट है और जनता जो है सड़कों पे आई हुई है, तो आपको नहीं लगता कि आप अगर अकेले लड़ेंगे तो आप परफॉर्मेंस रिपीट नहीं कराएँगे? चुनाव से पहले 17 से पहले आपने कहा था कि अगर हाथी आएगा तो बहुत ज़्यादा जगह ले लेगा, लेकिन अब आप हाथी को जगह देने को तैयार हो गए हैं। क्या एक एडमिशन ऑफ डिफीट नहीं है? हार आपने पहले ही मान ली है? थोड़ी हिम्मत दिखाइए।
कई बार कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें एकदम परफेक्ट होना चाहिए। ये ज़माना परफेक्शन का है, इसलिए हम चाहते हैं कि बीजेपी ज़रूर हारे, ऐसा इंतज़ाम कर दें कि बीजेपी निकल ना पाए कहीं से।
अखिलेश जी, मेरा सवाल आपसे, अखिलेश शर्मा, आ, सवाल आपसे ये था कि आपने कहा कि सिर्फ क्षेत्रीय पार्टियाँ ही बीजेपी को हरा सकती हैं, तो क्या जो सबसे पुरानी पार्टी अपने को भारत की कहती है कांग्रेस पार्टी, आप उसको इतना गया गुजरा मान रहे हैं कि वो बीजेपी को नहीं हरा हरा पाएगी?
जी Akhilesh, हाँ
नहीं, मैं उन्हें गया गुजरा नहीं मानता हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि दूसरे रीजनल फोर्सेस को स्पेस दें, उनका सहयोग करें जिससे कि बीजेपी को रोका जा सके।
जी चलो, हाँ विनोद, विनोद पूछ लीजिए। एक जरा माइक वहाँ दीजिएगा विनोद शर्मा जी। आप पहले आप दे दीजिए, आप हाँ आप पूछ लीजिए, आप फिर उनको माइक दे दीजिए, दोनों सवाल ले लीजिए।
सर मेरा नाम पुण्य गर्ग है। मैं छोटा सा सवाल है मैं जिसमें पूछना चाह रहा था। मैं इस टाइम हमारी युवा पीढ़ी सब जगह ये इस सरकार की परिस्थितियाँ देखते हुए जहाँ अनएम्प्लॉयमेंट, डिमोनेटाइजेशन है, वहाँ पे एक ऑप्शन देख रही है जिसमें एक महागठबंधन की तरफ देख रही है। लेकिन एक सवाल हर जने के रिजर्व में है, जहाँ कैराना के चुनाव हुए हैं और बाकी यूपी के जो पिछले चुनाव हुए थे, ईवीएम में कई बार गर, गर्मी की वजह से कोई दिक्कत आई है या भी कोई और दिक्कत आई है। क्या महागठबंधन या जॉइंट आप मिलकर इसके बारे में कोई डिसीजन लेना चाह रहे हैं इस आने वाले 2019 चुनाव में?
आप जी एक से आप माइक जरा विनोद जी को दे दीजिएगा साइड में।
बस ये लास्ट सवाल।
Akhilesh ji तीन युवा नेता नजर आते हैं आजकल। एक तो आप हैं, एक तेजस्वी है बिहार में और एक राहुल गांधी हैं। तेजस्वी और राहुल के पास उनके इमीडिएट एडवाइज़र्स कौन है ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन उनको, तेजस्वी को अपने पिता से मार्गदर्शन मिलता रहता है और राहुल को अपनी माता से। क्या आपको अपने पिता से मार्गदर्शन अभी भी मिल रहा है? कितना समर्थन है मुलायम जी का आपके साथ? क्योंकि आज ही आपके चचा ने अखबारों में बयान है कि वो अपनी नई पार्टी की टिकट पे नेताजी को लड़वाएंगे। तो नेताजी किस तरफ हैं आज के दिन? क्या उनको अपनी स्थिति स्पष्ट नहीं करनी चाहिए, जबकि जनता कर चुकी है बकौल आपके?
ये आपने एकदम बहुत अच्छा सवाल पूछा कि आखिरकार मैंने सीखा कहाँ से। मैं आपको बता दूं, मैंने जितना भी राजनीति और सब कुछ सीखा है, नेताजी से तो सीधा ही सीखा है, लेकिन मैंने अंकल से भी कुछ सीखा है।
बहुत बहुत
तो अगर नेताजी से सीखा है और अंकल से सीखा है तो शायद ठीक रास्ता है।
अंकल ने भी भतीजे को बचपन से देखा होगा तो कमजोर नहीं समझना चाहिए।
वो चाचा वो चाचा हैं, अंकल ने भी देखा है मुझे बचपन से, लेकिन कुछ ज़्यादा उम्र से देखा है उन्होंने।
बहुत बहुत शुक्रिया अखिलेश। अभी चुनावी घमासान जब शुरू होगा तो मैदान में हम आपको देखेंगे, आपको लड़ते हुए भी और जीतने की कोशिश करते हुए भी। नतीजों की शुभकामनाएं। वो आप खुद ही अपनी कमियां भी बता रहे हैं, ये अच्छी बात है। और इसी तरह से चर्चाएं होती रहनी चाहिए जहां हम बात कर सकें बिना किसी परफॉर्मेंस के दबाव के। ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Thank you.
Thank you so much.
Thank.